नमस्कार मित्रों, मैं dr Mukesh Aggarwal VHCA hair clinic YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। हेयर लॉस की सीरीज़ के आज के वीडियो में हम जानेंगे कि महिलाओं में जो हेयर लॉस होता है उसके अंदर हेयर ट्रांसप्लांट का क्या रोल है, क्या महत्व है। तो मित्रों, पहले जानते हैं female pattern hair loss के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं, पैटर्न हेयर लॉस दो प्रकार का होता है, मेल पैटर्न हेयर लॉस और female pattern hair loss. Female pattern hair loss महिलाओं में हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है, जिसमें महिलाओं में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की मात्रा थोड़ी ज़्यादा हो जाती है और बाल पतला होने लग जाता है। इसकी तीन अलग-अलग स्टेजेस होती हैं। स्टेज वन में फ्रंटल हेयर लाइन और मिड से बाल धीरे-धीरे पार्ट होने शुरू हो जाते हैं और बाल पतले होने शुरू हो जाते हैं। स्टेज टू में स्थिति और थोड़ी सी खराब हो जाती है और बीच का पार्ट वाला हिस्सा महिलाओं में ज़्यादा नज़र आने लगता है और स्टेज थ्री में बहुत सारी बाल्डनेस नज़र आती है। Female pattern hair loss की ये तीन अलग-अलग स्टेजेस हैं। मित्रों, पिछले वीडियो में हमने जाना कि जब हेयर फॉलिकल्स खत्म हो जाते हैं, यानी जड़ें खत्म हो जाती हैं, तब हेयर ट्रांसप्लांट ही स्थायी समाधान है। जब हेयर ट्रांसप्लांट के द्वारा ही नए बालों को उगाया जा सकता है या फिर आर्टिफिशियली बालों को हेयर पैच या हेयर विग से लगाया जा सकता है। दवाइयों से हम गए हुए फॉलिकल्स को दोबारा वापस नहीं ला सकते। तो इस कंडीशन में जब बाल के फॉलिकल खत्म हो गए हैं, पैटर्न हेयर लॉस की सेकंड और थर्ड अवस्था के अंदर महिलाओं में हेयर ट्रांसप्लांट करना पड़ता है। जैसा कि हम जानते हैं, हेयर ट्रांसप्लांट की दो विधियां हैं, एफ यू ई और एफ यू टी। महिलाओं में इन दोनों विधियों द्वारा ही हेयर ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। एफ यू टी विधि में एक स्ट्रिप निकाली जाती है और एक एक बाल, एक एक ग्राफ्ट काट के जहाँ पे रिक्वायर्ड है रिसिपिएंट एरिया में वहाँ पे लगाया जाता है, और एफ यू ई में एक एक बाल निकाला जाता है और एक एक बाल लगाया जाता है। ये डिपेंड करता है कि महिलाओं का पैटर्न कैसा है या उनके अपने एग्जिस्टिंग हेयर कैसे हैं। इस बात पे डिसाइड करना पड़ता है कि कौन सी विधि महिला के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगी, एफ यू ई या एफ यू टी। मित्रों, आज जब पूरी दुनिया के अंदर हेयर ट्रांसप्लांट का प्रचलन बढ़ रहा है, महिलाओं के अंदर भी हेयर ट्रांसप्लांट पहले की अपेक्षा कहीं ज़्यादा सुविधाजनक हो गया है और बहुत सारी महिलाएं आज अवेयर हैं और हेयर ट्रांसप्लांट के लिए तैयार हैं। आने वाला समय हेयर ट्रांसप्लांट के लिए और अधिक सुविधाजनक और, और अधिक नई नई विधियों के साथ आने वाला है। तो हम महिलाओं के लिए हेयर ट्रांसप्लांट बहुत ही ज़्यादा बेहतर तरीके से आज के दौर में कर सकते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट के द्वारा महिला अपना पुराना लुक दोबारा वापस पा सकती हैं और अपनी कम हुई सेल्फ एस्टीम को दोबारा से बढ़ा सकती हैं।
महिलाओं में हेयर ट्रांसप्लांट कई कंडीशन में किया जाता है। ट्रैक्शन एलोपेशिया में जब ट्रैक्शन की वजह से हेयर लाइन रिसीड कर गई हो, तब महिलाओं में हेयर ट्रांसप्लांट किया जाता है, या फिर किसी ट्रोमा की वजह से या चोट के कारण कोई स्कारिंग हो गई हो, तब हेयर ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। तो मित्रों, इस प्रकार फीमेल हेयर पैटर्न लॉस यानी पैटर्न हेयर लॉस के अंदर हेयर ट्रांसप्लांट एक बहुत ही अच्छा विकल्प है। तो इसको ऑप्ट करना किसी भी तरह से सेफ है, सुविधाजनक है। आज के वीडियो में हमने जाना female pattern hair loss में हेयर ट्रांसप्लांट का क्या महत्व है। मित्रों, अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे अन्य किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।